आप सब का मेरे दर्शन करने का सोभागी मिला और आप बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे थे लेकिन मेरी मिटिंगे चल रही थी और उसके कारण मुझे भी लगा आप तो मेरे घर के हैं थोड़ी तकलीफ होगी तो चल जाएगा आप सब यहां पर अपने आचार से, विचार से, वहवार से भारत के एक उत्तम छबी है वो यहां के जन जीवन में प्रस्थाफित करने में आपकी बहुत बड़ी भूमिका है और उसने आपको बहुत बखुबी आपने निभाया है भारत का गवरो बढ़ाने में भारत के प्रती दुनिया का सकारत में खयाल तयार करने में विश्व में पहुँचे हुए जो भारतिये हैं उन्होंने एक बहुत बड़ी भूमिक आदा की है कही पर भी दुनिया के किसी भी देश में जाईए भारतियों के प्रती शिकायत होगी ऐसी कोई घटना अभी तक मेरे ध्यान में नहीं आई है गत पाँच बर्श में दुनिया के कई देशों में गया दुनिया के कई देशों के महानुभावों से मिला और हर किसी ने उस देश में भारतीय कम्मूनिटी का जो contribution है जो ब्यवार है समस्कार है उसका गवरव पुन रुप से उलेक किया है ये हमारे लिए बहुत बड़े गर्व का विशय है और भारत की जो आज दुनिया में छबी बन रही है आप भी अनुभाव करते होंगे कि भारत के प्रती लोगों का देखने का नजरिया बड़ला है वहां की सरकारों का नजरिया बड़ला है तो एक सुभग संयोग हुआ है कि बरतमान सरकार और विश्व में फैला हुआ भारतिय समुदाय इन दोनों के बीच में एक ऐसा बेवलेन तयार हुआ है एक ऐसी बैचारी धरातल तयार हुई है एक सपनों का इस प्रकार से संकलन हुआ है कि देश का प्रधान मंत्री जो सोचता होगा दूर सुदूर आफरिका के गाउं में बैठा हुआ कोई भारतिय भी छोटी दुकान लेके बैठा होगा वो भी वैसा ही सोचता है वैसा ही बोलता है शिलंका के किसी कौने में होगा वो भी वैसा ही बोलता है वैसा ही करता है और यही हमारी सबसे बड़ी ताकत है और उस ताकत को देने के लिए आपकी भुमी का कम है गर्व से स्विकार करता हूँ आफर भी व्यक्त करता हूँ हिंदुस्तान में पिछली दिनों ज़र आप ज़्यादा खबरे देखते होंगे टीवी देखते होंगे डिबेट देखते होंगे तू-तू मैमे की कहानिया सुनते होंगे कभी आपको अच्छा लगता होगा कभी आपको गुसा आता होगा लेकिन वो दोर समार तो हो चुका है और देख की जनता ने एक बहुत ही क्लियर कट मेंडेट दिया है ये अपने आप में भारत के मतदाता की सूजबूच कितनी परिपको है उसकी समझदारी कितनी परिपको है ये दुनिया के लिए अध्यान का विशय है लोग भले कहें कि भारत में सिख्षा का प्रमाणिय है डिकना है फलाना है लेकिन लोग तंत्र के परती उसकी समझ देश के परती उसकी जिम्मेवारी का उसका एसास इस चुनावक में हम भली भांती देख सकते है और इसलिए भारत के लोग तंत्र का जितना जैगान हम कर सकते है दुनिया के लोगों को अश्रे होता है कि इतना बड़ा चुनाव 900 मिलियन मत दाता और अगर चाइना को छोड़ दे तो दुनिया के किसी भी देश की पॉपिलेशन से ज़्यादा लोगों ने इस बर वोट डाला है और ये इतना बड़ा निर्णे होता है तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है आजादी के बात सबसे ज़्यादा मतदान इस चुनाव में हुआ है आजादी के बात लोग सबाव है ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और वो भी मई मैने में 40-45 डिगरी टेंपरेचर घर से बाहर निकलो तो चमड़ी जल जाए उसके बाद भी मतदान हुआ आजादी के बाद अब तक महिलाओं का सबसे जादा मतदान इजबार हुआ है आजादी के बात पहली बार इतनी बड़ी तादाद में महिला MP चुन करके आए है याने एक प्रकार चे भारत ने दुनिया के लिए एक ससक्त संदेश दिया है कि भारत का लोकतंत्र कितना परिपक्प है भारत का लोकतंत्र कितना सामर्तवान है और लोकतंत्र के मुल्यों के लिए भारत कितना समर्पित है भारत में लोकतंत्र ये व्यवस्ता नहीं है भारत में लोकतंत्र ये संसकार है और दुनिया यही समझ नहीं पाती है दुनिया आज भी व्यवस्था से लोकतंत्र से जुड़ी हुई है भारत संस्कारों से लोकतंत्र से जुड़ा हुआ है सद्यों से हमारे पुर्वजों ने जो परंपरा बनाई है उसमें लोकतंत्र का एसंस है और बुसी के कारण आज हमारा लोकतंत्र सामर्थवान बन करके नित्य नई तांकत पाते हुए आगे बढ़ रहा है और मैंने तो चुनाव जीतने के बाद भी कहा है कि भले मत्तदान के समय अधिकमत, कम वोट, जानदा वोट वाला जीतना है वकिर होता है लेकिन वो सब काउंटिंग तक ही होता है काउंटिंग होने के बाद कश्मीर से कन्याकुमारी, अटक से कटक, हिंदुस्तान एक होता है एक सो तीस करोड देश वास्यों का कल्यां यही सरकार का लक्ष होता है यही सरकार की जिम्यवारी होती है और मैंने उसको दोराया है, आज फिर से दोरा रहा हूँ हमें देश को आगे ले जाना है पांच साल में और गती बढ़ानी है और नएक शेत्र बढ़ाने है हर हिंदुस्तानी का सपना पूरा करने के लिए प्रयास कर रहा है उसमें कोई कमी नर है और आप जैसे लोगों का आशिरवाद बना रहे भारत की विकास यात्रा में आप भी भागिदार बने आपको भी मेरा निमंत्रा है आपने इतनी बड़ी मात्रा में आकर के हमें आशिरवाद दिये मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ धन्यवाद आपका बढ़ाद झाल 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 झाल